हेलो मेंबर्स, अब देखो बात करने वाले मार्केट कल कैसा रह सकता है, मंडे मार्केट क्या रहेगा। बहुत सारी नेगेटिव न्यूज मार्केट में आती हुई दिखाई दी है, काफी लोगों की क्वेरीज है। हालाँकि देखो हम लोग इस बार नई क्वेरीज लेंगे क्योंकि बहुत सारी रिपीटेड क्वेरीज हो जाती है, तो ट्राई करेंगे इंपॉर्टेंट आज की नई क्वेरीज लेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो पहले यस्टरडे कुछ वीडियोस रखे थे, नेक्स्ट वीक का मार्केट एनालिसिस, और मुझे नए स्टॉक दिखाई दे रहे हैं जो आपको जरूर रडार पे रखने चाहिए, और सुजलॉन के बारे में बहुत बड़ी अपडेट है। ठीक है, चलिए पॉइंट पे आ जाते हैं। यहाँ पे सर निफ्टी में क्या हो सकता है। देखो on a serious note, Nifty एक रेजिस्टेंस क्रिएट करा है। अब मार्केट में पता है क्या है, न्यूज नई नई आने स्टार्ट हो चुकी है। एफआई ने पहले सेलिंग करना स्टार्ट कर दिया वापस, आप देखोगे 1700 करोड़ का अप्रोक्सीमेटली सेलिंग होता हुआ दिखाई दिया। रशिया यूक्रेन की वार वापस यहाँ पे कंटिन्यू हो चुकी है। रशिया ने यहाँ पे एयर अटैक किया है यूक्रेन पे, एयर डिफेंस पे आप देख सकते हैं। ठीक है, ये नेगेटिव पॉइंट हो चुका है और ये LATEST NEWS है। आप पूछे सर ये ओल्ड न्यूज है, नहीं मेरे भाई ये LATEST NEWS है, तो ये भी एक नेगेटिव है। और काफी लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि सर यहाँ पे जो एफएनओ का न्यूज आया था कि बजट पे हायर टैक्स लग सकता है अगर किसी ने एफएनओ पे यहाँ पे प्रॉफिट किया है, और काफी देखो पांच परसेंट भी प्रॉफिट करते हैं एफएनओ के अंदर, ठीक है, तो पांच परसेंट भी जो लोग प्रॉफिट करते हैं अगर उस पर तीस टका टैक्स लग जाता है तो वो भी दो बार सोचेंगे यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए, ट्रेडिंग करने के लिए। और बड़े प्लेयर्स तो यहाँ पे डेफिनेटली ट्रेडिंग करते ही हैं, H N I, F N I जो भी होते हैं। तो प्रॉब्लम क्या आ जाती है, इसकी वजह से भी मार्केट में फॉल आ सकते हैं, ऐसा बहुत सारे लोग एक्सपेक्टेड करे हैं। ठीक है, तो देखो आप ये समझो शॉर्ट एंड सिंपल में कि न्यूज कभी-कभी इंसर्ट की जाती है, शायद ऐसा हो कि भाई एफएनओ पे टैक्स लगे ना। ठीक है, तो पॉइंट क्या आ जाता है, शायद यहां से एक प्रॉफिट बुकिंग छोटी मोटी आ सकती है। वैसे मैंने ऑलरेडी बता दिया था, लेकिन ये जो सभी नेगेटिव न्यूज है उसकी वजह से भी आ सकती है। तो आपको क्या करना है, ऊपर एक रेजिस्टेंस क्रिएट करे तो जब तक यहाँ पे निफ्टी अभी तेईस सात सौ का लेवल ब्रेक ना हो तब तक यहाँ पे निफ्टी आपको एक प्रॉफिट बुकिंग छोटी मोटी दिखाई दे सकता है। अगर तेईस सात सौ के ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो आप ये समझो चौबीस हजार को ये नेक्स्ट वीक में क्रॉस कर लेगा। लेकिन लेवल फोकस कीजिएगा, फॉर मी नीचे आना चाहिए, अभी के लिए एक छोटा सा डीप आना चाहिए और डीप करीब करीब तेईस हजार तक आता हुआ अभी के लिए दिखाई दे सकता है। बात है क्लियर? तो ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा। कल अगर यहाँ पे स्टेबल ओपन होता है, आज का लो टूटता है तो फॉल करेगा, अगर गैप अप ओपन होता है तो वापस साइडवेज हो जाएगा, और अगर गैप डाउन ओपन होता है तो वापस कंटिन्यू फॉल कर लेगा। ये बात ध्यान में रखिएगा। सेम चीज है बैंक निफ्टी के अंदर। क्लियर? चलिए पॉइंट नंबर टू आ जाता है। देखो यहाँ पे TATA TECH। अब देखो ध्यान से सुनो, मैं सीरियस नोट पे बोलूंगा, मैं रिटेल निवेशक के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन आप देखो कि TATA TECH का जो आईपीओ आया था, ठीक है, ये स्टॉक अनुमान था 500 पे आईपीओ था, जहां तक मेरा नॉलेज है 500 साढ़े पांच सौ का यहाँ थे आईपीओ की प्राइस बैंड थी। लिस्ट होने वाला था 900 पे, लेकिन स्टॉक आप देखोगे उसके बाद 1400 तक जाता हुआ दिखाई दिया। अब स्टॉक लिस्टिंग के टाइम पे ही तीन गुना हो चुका है टाटा के नाम पे। ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग तो आने ही वाली थी, तो बहुत सारे लोगों ने क्या किया, टॉप पे लेने की कोशिश की, और मैंने आपको वार्न बहुत बार किया है कि टॉप पे मत लीजिएगा। कोई भी स्टॉक अगर तीन गुना लिस्टिंग पे हो जाता है, अगर लॉन्ग अच्छा स्टॉक होता है, कंपनी क्वालिटी होती है, तो भाई आप लॉन्ग टर्म समझ के भी मत लीजिए। पता है क्यों? क्योंकि वो स्टॉक गिरेगा ना तो पूरा मार्केट ऊपर जाएगा, आप दो बार सोचोगे इससे अच्छा तो मैंने गार्डन शिप बिल्डर ले लिया होता, इससे अच्छा मैंने एचएल ले लिया होता या आरवीएनएल ले लिया होता तो बेटर होता, मुझे प्रॉफिट मिलता। इसमें तो मैं पकड़ के भी बैठा हूं और ये स्टॉक फॉल भी करे तो मुझे लॉस भी हो रहा है।
ठीक है, तो मैं हमेशा आपको बोलता हूं, देखो अगर आप किसी के वीडियोस देखते हैं, बोलते हैं कि भाई लॉन्ग टर्म अच्छा है, बात सही है, लॉन्ग टर्म अच्छा है, लेकिन तीन साल ये स्टॉक नीचे रहेगा और फॉल करेगा तो आप क्या करोगे? समझ में बात है? इससे बेटर तो आप यहाँ पे म्यूचुअल फंड में डाल दो, वो यहाँ पे सिक्सटी परसेंट के रिटर्न दे रहे हैं। ठीक है, क्वांट म्यूचुअल फंड ने लास्ट ईयर के अंदर सिक्सटी परसेंट के रिटर्न दिए हैं, जिनको नहीं पता है बताना चाहूंगा, क्वांट स्मॉल कैप फंड्स। ठीक है, even Nippon small cap funds ने फिफ्टी परसेंट के रिटर्न दिए एक साल के अंदर। अगर आप मान लो बल्क में भी डालते हैं यहाँ पे पचास लाख, तो आपका पच्चीस लाख एक साल के अंदर बन जाता है, वो भी बैठे बैठे, आपको कुछ करना नहीं पड़ता, ना ट्रेडिंग करना पड़ता, ना स्विंग ट्रेड करना पड़ता। बात समझ में आ रही है? तो शॉर्ट एंड सिंपल में थोड़ा माइंड यूज करो। और अभी के लिए ये स्टॉक में यहाँ पे बड़े प्लेयर्स की यहाँ पे सेल रेटिंग आना स्टार्ट हो चुकी है TATA TECH के अंदर, और यहाँ से शायद लग रहा है कि और फॉल कर सकता है। और फॉलिंग की वजह क्या है, तो रेटिंग एजेंसी ने डाउनग्रेड कर दिया स्टॉक को। आप देखोगे लास्ट जो क्वार्टर रिजल्ट आया था वो थोड़ा सा वीक होता हुआ दिखाई दिया। आप देखोगे इनका क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर प्रॉफिट में डिक्लाइन आता हुआ दिखाई दिया, इसकी वजह से TATA TECH का स्टॉक फॉल करता हुआ दिखाई दिया। तो सभी IT stocks भाग रहे सिवाय TATA TECH के। ठीक है, तो मैं हमेशा बोलता हूं मेरी बात सुनो, देखो आपको मार्केट में मैं लॉन्ग टर्म भी बोलूंगा, शॉर्ट टर्म भी बोलूंगा, लेकिन एटलीस्ट मैं आपको ये तो आइडिया बता पाऊंगा कि यहां से फॉल करेगा अभी नहीं लेना चाहिए, लॉन्ग टर्म तो लॉन्ग टर्म अभी नहीं लेना चाहिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है? अगर मेरे पे विश्वास है तो डेफिनेटली कंटिन्यू करना, मुझे कमेंट कर देना, लेकिन नहीं है तो भी कमेंट कर देना, एटलीस्ट मुझे आइडिया रहे कि भाई लोग क्या सोच रहे हैं। ठीक है, देखो मैं तो आपकी भलाई के लिए बोल रहा हूं और कुछ नहीं। चलिए, तो INOX GREEN की बात करने जाए यहाँ पे, देखो लास्ट पॉइंट आ जाता है TATA TECH से सपोर्ट कहाँ पे है? सपोर्ट है साढ़े आठ सौ के आसपास, इंपॉर्टेंट सपोर्ट हजार का ब्रेक हो चुका है, अब ये साढ़े आठ सौ पे जाके सपोर्ट लेगा। और अगर कोई पूछे साढ़े आठ सौ पे एवरेज करे ना करे ना करे, जब तक ये स्टॉक रिवर्सल की पैटर्न नहीं बनाता तब तक ना। ठीक है, मैंने आपको पॉलीप्लेक्स में I am sure बताया था कि स्टॉक का फाइनल सपोर्ट है साढ़े सात सौ का, यहाँ पे एवरेज पॉसिबल हो सकते हैं, स्टॉक में मल्टी ईयर सपोर्ट आ चुका है। ठीक है, स्टॉक उसके बाद देखो हजार तक जाता हुआ दिखाई दिया। मेरी बात बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप सीखोगे समझोगे तो काम आएगा। ठीक है, आप देखोगे फोर्टी आरएसआई ओवरसोल्ड था, यहाँ पे नेगेटिव एमएसीडी यहाँ पे स्लो हो चुका था, मल्टी ईयर का सपोर्ट यहाँ पे ऑलरेडी दिखाई दे रहा था, तो क्लियर बता दिया था। समझ में बात है? तो ये सभी चीजें आपकी सुननी पड़ेगी तो आपके काम आएगी। चलिए अगला पॉइंट आ जाता है INOX GREEN के बारे में। देखो हम लोगों ने एज ए डिस्क्लेमर मैंने तो यहाँ पे बीटीएसटी किया था, स्टॉक में फंड राइजिंग की न्यूज आ रही है, क्वेश्चन आता है क्या पॉजिटिव है? यस डेफिनेटली पॉजिटिव। फॉर में देखो फंड राइजिंग पॉजिटिव होते हैं जनरली, क्योंकि वो कंपनी ग्रो करना चाहती है वगैरह वगैरह। ठीक है, कहाँ पे गया स्टॉक? यहाँ पे है। और वैसे भी स्टॉक ने एक ब्रेकआउट किया था वॉल्यूम्स के साथ। ठीक है, तो अब ये पॉइंट आता है कि सर सपोर्ट कहाँ पे स्टॉक का? 160 पे। अगर ये मोमेंटम सस्टेन किया तो मैंने ऑलरेडी वैसे एक दिन पहले आपको वीडियो में बताया था, हाँ, मुझे कौन सा वीडियो मुझे याद नहीं है, लेकिन मैंने आपको ये तो बताया था कि स्टॉक में ब्रेकआउट है, आपको स्टॉक 180 के लिए देखना चाहिए। अब 174 तो जा चुका है, 180 आराम से ये स्टॉक टेस्ट कर लेगा, तो इसको रडार पे रखिएगा, बहुत जल्द 180 को भी टेस्ट कर सकता है। अगर पूछे कि मंडे गैप अप ओपन हो तो क्या एंट्री बाय, मुझे तो रिस्क लगता है उसके बाद एक बार के लिए वेट एंड वॉच करो, 180 हो जाता है तो फिर देखेंगे। ठीक है, चलिए ओके, लास्ट दो तीन न्यूज़ बची फटाफट यहाँ पे आप लोगों की, उसके बाद क्वेरीज कवर करेंगे। IREDA में यहाँ पे फंड रेजिंग की न्यूज़ है, आप देखोगे बॉन्ड इशू किए थे और इसकी वजह से स्टॉक में काफी लोगों ने बॉन्ड को सब्सक्राइब किया है, स्टॉक मोमेंटम किया है, स्टॉक काफी नीचे जाने के बाद वापस रिकवर करा है। देखो शॉर्ट एंड सिंपल में आपको एक सिंपल बात बताना चाहूंगा, अभी भी डिफेंस और रेलवेज और सभी में अभी मोमेंटम है, लेकिन मुझे लगता है कि बजट पे अभी वापस एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है तगड़ी वाली। तो IREDA अभी फ्रेश एंट्री करने का मुझे रिस्क लगता है, आपको करना चाहते कर सकते हैं, लेकिन अभी अगर मैं मेरा पर्सनल ओपिनियन पूछे तो मैं इसमें बोलूंगा कि इसमें कुछ भी करना बेवकूफी हो सकती है। हाँ, आपको स्विंग ट्रेड करना है तो वो ठीक है, चलिए ओके, और स्विंग ट्रेड करना है तो 200 का क्रॉस करता है तो वापस हम लोग सोचेंगे स्विंग ट्रेड के लिए, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली not possible. And अगर वेरी शॉर्ट टर्म का व्यू पूछे तो जब तक 200 ब्रेक करे तो भी not possible, ठीक है, उसके बाद ही हम लोग सोचेंगे, उसके पहले नहीं। ओके, चलिए जीएसडब्ल्यू एनर्जी, अब देखो स्टॉक में आप देखोगे ऑर्डर्स मिलते हुए दिखाई दिए, बहुत तगड़ी बात है कि इनको 300 मेगावाट विंड सोलर प्रोजेक्ट मिलता हुआ दिखाई दिया है। जीएसडब्ल्यू देखो मैंने यहाँ पे स्क्रीनर बनाया था, उसमें यहाँ पे ये स्टॉक वापस तो मुझे दिखाई दिया, और मैंने आपको ऑलरेडी जीएसडब्ल्यू बताया था कि ये बहुत बार बोला था, मेरे को हाई चांसेस है, मैं लिख के बोलता हूँ ये स्टॉक मुझे मोमेंटम करता हुआ दिखाई दे सकते हैं जब ये 500 के आसपास, I am sure आप लोगों को याद होगा, ठीक है ना, कि भाई ये स्टॉक जाएगा ही जाएगा, ये बोला ही था आप लोगों को, हालांकि वॉलेटाइल होगा लेकिन जाएगा। 500 के आसपास ये स्टॉक है और 750 तक जाता हुआ दिखाई दिया, अभी भी मोमेंटम है, अभी भी कंटिन्यू कर सकता है। और कोई फ्रेश बोले तो मैं आपको ना बोलूंगा। देखो हमेशा सही टाइम पे एंट्री इंपॉर्टेंट होती है, जैसे कि मैंने स्काई गोल्ड में बोली थी, अब स्काई गोल्ड में यहाँ पे अभी भी एंट्री पॉसिबल हो सकती है, लेकिन आप पूछो कि भाई 30% ऊपर चले जाए उसके बाद सोचो कि मैं अभी लूंगा, तो मेरे लिए भी कहना मुश्किल हो जाता है कि भाई डाउन साइड कितनी है और अप साइड कितनी है, ठीक है ना। तो दो बार सोचिए उसके बाद कुछ डिसीजन लीजिएगा। चलिए, तो ज्यादातर मैंने न्यूज कवर कर दी है, फटाफट आप लोगों की मैं क्वेरीज कवर करना चाहूंगा। आ, सबसे पहली क्वेरी आ जाती है माइक इलेक्ट्रॉनिक्स। देखो एलिकॉन मैं बता चुका हूं, मुझे स्टील ऊपर लगता है, मैं ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगा। गार्डन बिल्डर्स पॉजिटिव है, वापस एक पुल बैक आ सकती है क्योंकि एक न्यूज आ रही है, इनको ऑर्डर्स मिलते हुए दिखाई दी है। एलआईसी स्लो हो चुका है तो डेफिनेटली अगर एग्जिट करना चाहते कर सकते हैं, वो स्लो हो चुका है, वैसे भी most of the level achieve हो चुके हैं एलआईसी के। ओके, तो क्वेश्चन यहाँ पे मिलता है कि सर माइक इलेक्ट्रॉनिक्स सोच रहा हूँ लेना है 2-3 साल के लिए, बताना इसका मैं थोड़ा बताइएगा, ठीक है। चलिए बता देते हैं यहाँ पे स्टॉक में माइक इलेक्ट्रॉनिक्स स्टॉक सीधा अपर सर्किट में जा रहा है, ऐसा लग रहा है बड़े प्लेयर्स ने एंट्री तो की है स्टॉक में, ठीक है। देखो एक, एक सिंपल वर्ड बोलूंगा, स्टॉक का मोमेंटम अच्छी है, मुझे लगता है कि एक साल के लिए पॉजिटिव रह सकता है, और स्टॉक के रिजल्ट भी वैसे काफी तगड़े आते हुए दिखाई दिए, प्रॉफिट काफी अच्छा ग्रो होता हुआ दिखाई दिया है, एंड कैश फ्लो भी काफी तगड़ा है, पॉजिटिव है, ठीक है। तो अगर आपको ट्राई करना चाहते हैं stock definitely for me it's positive, and stock में एक छोटा सा सपोर्ट रख देना जो है 55 का, अगर ये ब्रेक नहीं हुआ 55 का तो करंट लेवल पे भी बहुत तगड़ा स्टॉक है, और यहां से ये स्टॉक मुझे लगता है वन वन टेन, एक सौ दस और 100 दो लेवल्स ये डेफिनेटली अचीव करने जा सकता है। तो अगर पूछे सर आपका कन्विक्शन कितना है, 95% अप्रोक्सीमेटली, यानी कि ये जा सकता है। तो मैं ट्राई करूंगा, इसको रिस्क है तो इसमें लाने की कोशिश करूंगा, लेकिन यस it's positive.
ठीक है। Sir tax should be decrease. देखो एक, एक सिंपल वर्ड बोलूंगा, uh, मैंने ये जो वीडियो रखा था उसमें टैक्स में थोड़ा मैंने नेगेटिव बोला था कि भाई, अ, डेफिनेटली काफी हायर टैक्सेस है और ये जो एफ एन ओ पे टैक्स लगाने की बात की जा रही है वो थोड़ा नेगेटिव है। काफी लोग यहाँ पे ऑफेंड हो चुके थे, काफी लोगों ने यहाँ पे थोड़ा मुझे नेगेटिव भी मेंशन किया है। देखो मैं सिंपल वर्ड बोलूंगा, अगर आप हायर टैक्स लोगे पब्लिक के पास और वो भी मिडिल क्लास, और मैं एक वीडियो में मेरा शायद आ चुका होगा या फिर मैं आपको अपडेट बाद में कर दूंगा कि जीएसटी की जो बैठक हुई थी ना उसमें डेफिनेटली आप, आप ये समझो कि जो पोर्ट से बंदरगाह से जो माल आता है या रेलवे में जो यहाँ पे अपडेट्स होती है, इनकी जो वैगन्स होती है उस पे जीएसटी लगाने की ना कर रहे हैं। यानी कि अगर कंपनी जो बड़ी-बड़ी कंपनीज होती है रेलवे रिलेटेड या दूसरी, उसमें जीएसटी लगाने की ना बोलती है, लेकिन जो छोटे-छोटे प्रोडक्ट्स होते हैं, दूध के जो डब्बे हो जाते हैं, दूध के डब्बे, ठीक है, उस पर जीएसटी लगा देते हैं। फिर, अ, जो ये फर्टिलाइजर है उस पर ज्यादा जीएसटी लगा देते हैं। हम लोग इनकम, अ, एफ एंड ओ में ट्रेड करते हैं, उस पर उनको लगता है कि भाई आप लॉटरी कर रहे हैं। भाई जो लोग लॉस करें उससे पूछो ना, लॉटरी, लॉटरी किसको बोलते हैं, ठीक है। अगर एफ एंड ओ लॉटरी होती तो यहाँ पे लाखों करोड़ों रुपए यहाँ पे इंडिया में अमीर होते, आपको तीन चार परसेंट अमीर नहीं होते। अदानी के बाजू में दूसरा एफ एंड ओ ट्रेडर बैठा होता, ठीक है। तो हमेशा ये सोचिए कि भाई मिडिल क्लास के लिए भी सोचना चाहिए। अगर वो नहीं सोच रहे, अगर मैं मिडिल या स्मॉल, अ, अपर मिडिल क्लास के लिए कुछ सोच रहा हूं तो मैं नेगेटिव थोड़ा हुआ भाई, भाई, ठीक है। मुझे पार्टी से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बीजेपी is good, लेकिन प्रॉब्लम है निर्मला जी से जो सोचती ही नहीं है मिडिल क्लास के लिए। अगर वो खुद का सोचेगी तो फिर वो मतलब कोई ना कोई तो नेगेटिव बोलेगा ही ना, डेफिनेटली बात है। ओके, तो बस ये पॉइंट था जो मैंने रखने की कोशिश की थी। अभी देखो हर एक का पॉइंट ऑफ व्यू तो अलग-अलग होता है, ठीक है। चलिए पैरा केबल्स की अगर बात करें जाए तो पैरा केबल्स यहाँ पे देखो अदानी शॉर्ट टर्म का व्यू तो मेरा पॉजिटिव है, लेकिन अभी मार्केट में ट्रेंड दिखना पड़ेगा, ट्रेंड नेगेटिव है तो शायद, अ, अदानी पोर्ट भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग करे। पैरा केबल के लिए दो महीने का व्यू कैसे है, तो देखो पैरा केबल मैंने काफी टाइम से चेक नहीं किया, तो वापस एक बार चेक कर लेते हैं, देखते हैं पैरा केबल्स। देखो ऑन अ सीरियस नोट दो महीने का व्यू पॉजिटिव नहीं है स्टॉक में। स्टॉक ने ब्रेकआउट किया था रिजल्ट के बाद, लेकिन फेल हो गया, ब्रेकआउट फेल हो गया। तो फॉर मी अगर कॉस्ट के आसपास है तो एग्जिट करने का सोचिएगा, वापस री एंट्री करेंगे 85 के ऊपर, लेकिन अभी दो महीने का व्यू कोई भी पॉजिटिव नहीं है। स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, लेकिन, अ, फेयर प्राइस में भी अभी लग रहा है डेफिनेटली, लेकिन अभी के लिए मोमेंटम कोई नहीं है स्टॉक, तो दो महीने का व्यू अवॉइडेड कैटेगरी में। प्रिसीजन वायर ब्रेकआउट तो है, लेकिन इसमें ज्यादा हम लोग डिटेल में डिस्कस नहीं कर सकते, ऑलरेडी डिस्कस बहुत बार कर चुके हैं इस, और वैसे भी I think bonus या स्प्लिट कुछ अनाउंस हुआ था। ओके, इसके अलावा यहाँ पे जो क्वेरीज आती हुई दिखाई दी है वो है मोतीसंस ज्वेलर्स की। देखो मोतीसंस ज्वेलर्स एक बार डिस्कस करते थे, देखो यहाँ पे ठीक है, एक सर ने पूछा था कि मोतीसंस ज्वेलर्स के बारे में अपडेट कीजिए, और वैसे काफी ज्वेलरी स्टॉक्स मोमेंटम अच्छी करती हुई दिखाई दी है। एक बार देख लेते हैं मोतीसंस ज्वेलर्स कहाँ पे है।
सी और ना सीरियस नोट देखो मोतीसंस ज्वेलर्स का जो स्टॉक है ना वो अभी स्टिल पॉजिटिव है, जिनके पास से पैनिक मत करना, शायद टाइम लेगा ऊपर जाने में। देखो ऊपर क्यों जाते हैं, बड़े प्लेयर्स स्टॉक में एंट्री करते हैं, ठीक है, लोगों ने एंट्री की, प्रॉफिट बुकिंग किया, अब ये टाइम पास करा है, तो टाइम पास करने के बाद अगर ये मोमेंटम करेगा तो हम लोग एंट्री करेंगे। तो फॉर मी लॉन्ग टर्म के लिए कोई इश्यूज नहीं है, लेकिन अभी एंट्री मत करना है, पॉजिटिव है, लेकिन एक बार सपोर्ट क्लियर हो जाए उसके बाद एंट्री करेंगे। लेकिन शॉर्ट टर्म मिड टर्म में कोई मोमेंटम अभी तो नहीं दिखाई दे रही स्टॉक में। उसके अलावा ग्लोबल स्पिरिट के बारे में यहाँ पे क्वेरी आती हुई दिखाई दी सर का भारत राजा, ठीक है, एक बार देख लेते हैं स्टॉक कहाँ पे है। सी ग्लोबल स्पिरिट दारू वाली कंपनी, वैसे दारू लोग काफी पीते हैं तो कंपनी का मोमेंटम होनी चाहिए, लेकिन स्टॉक की मोमेंटम खत्म हो चुकी है। आप देखोगे स्टॉक 300 का स्टॉक 1800 तक जाता हुआ दिखाई दिया। और देखो मैं सीरियस बोलूंगा, स्टॉक एक सपोर्ट पे है, अगर आपका आप लेके बैठ जाना चाहते हैं तो ये बंदा पॉजिटिव है, ठीक है। जैसे कि मैंने पॉलीप्लेक्स में बताया था ये सपोर्ट हो चुका है, वैसे ही ये स्टॉक में सपोर्ट आ चुका है। अगर लेके बैठोगे तो काम आएगा, अगर लेके नहीं बैठोगे तो फिर ये कोई काम का नहीं है। शॉर्ट टर्म में कोई मोमेंटम मुझे नहीं दिखाई दे रही, तो पॉजिटिव है फॉर द एक डेढ़ साल के लिए अप्रोक्सीमेटली मिनिमम, ठीक है। चलिए एयरटेल की अगर लास्ट क्वेरी आ जाती है वो एक बार कवर करना चाहूंगा, ठीक है। काफी लोगों ने बीपीएल पूछा है, बीपीएल का मैंने आंसर कर दिया, वैसे मैं बहुत जल्द आपको प्रॉपर आंसर दूंगा बीपीएल में। मुझे कंफर्मेशन चाहिए, क्लैरिफिकेशन चाहिए। देखो मैं मैं बेकार के आंसर नहीं देना चाहता, ठीक है, आपको सही नॉलेज प्रोवाइड करना चाहता हूँ, वरना मैं बीपीएल में कोई भी बेकार का आंसर आपको दे देता, ठीक है। तो मैं सीरियस नोट पे आपको सही बताना चाहता हूँ। चलिए तो लास्ट क्वेरी आ जाती है एयरटेल की। एयरटेल सर क्या है एक बार देख लेते हैं। शॉर्ट टर्म का व्यू देखो, शॉर्ट टर्म का व्यू कोई नहीं है मेरा। किसी ने बोला था कि सर ये 1500 तक जाएगा, अभी मुझे थोड़ा साइडवेज लगता है, ऊपर एक रेजिस्टेंस भी क्रिएट करा है, तो कहना मुश्किल है कि शॉर्ट टर्म में ऊपर जाएगा। तो ज्यादातर वैसे मोमेंटम स्टॉक में हो चुकी है, जो भी प्राइस हाइक होने वाले थे इलेक्शंस के बाद वो I think already factor in हो चुका है, तो अभी कोई मोमेंटम मुझे नहीं लगता कि बची है। इसको अवॉइड कैटेगरी में रखोगे तो ये ज्यादा बेनिफिटेड है, और फ्रेश एंट्री भी करना रिस्की हो जाती है, तो बेटर है दूसरे स्टॉक्स देखो, इससे बेटर। और अगर डीबी पाए तो जरूर रेडार पे रखिएगा, बाकी अभी के लिए इसको अवॉइड कैटेगरी में। चलिए होप आज का वीडियो पसंद है, समझ में आए। दूसरे वीडियो सब जाके जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा, और इन्वेस्टर्स कम्युनिटी को ज्वाइन करना है हमारे लिंक से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं, और अकाउंट ओपन हमारे लिंक से करना होगा, और ये लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स में प्रोवाइड कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, और आपको जीरोधा की लिंक यहाँ पे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।